बाहर जाने की बज़े किमुना घर पर ही बनाए रेश्टोरेंट जैसा चकोलावा केक सिर्फ को चासान टिप्स में तेयार करें यह डेलिसियस केक जो हार बाइट में मिलेगा चकलीट का स्वाथ तो रेसीवी को शुरू करते हैं चकोलावा केक बनाने के लिए मैंने ली है से कामी स्वीट 55% कोकवा डार चकलेट आसानी से मेल्ट होने के लिए चकलेट को छोटी-छोटी टुकड़ों में काट लेते हैं चकलेट को एक हीट प्रूब बोल में डालें क्यूंकि डबल बैल करके मेल्ट करना है तो इसके लिए एक सस्पेंड में थोड़ा पानी लें ध्यान रखें कि चकलेट वाले बोल का बटम पाट पानी को टर्च ना करें हीट को लोग पर रखें इसमें आधा कब बटर एड़ करें और चकलेट पुरी तरह मेल्ट होकर स्मूठ टेक्स्चार आने तक लगातर हिलाते रहें इसे और ओफर मिक्स ना करें ओयल से फ्रेट हो जाएगा ओयल से फ्रेट होने पर केक ठीक से नहीं बन पायेगा जब स्मूठ हो जाए तो आज से उतालने केक को आसानी से बाहर निकलने के लिए पहले रामेकिन्स को थोड़ा बटर लगा कर चिकना कलने और फिन उन पर हलका सा मैदा चिरक कर उसमें से एक्सेस फ्लोर को निकल दे अब मैदा की जगा कोकवा पाडर भी इसमें चिरक सकते हैं लेकिन कोकवा पाडर का टेस से पंदरा मिनट के लिए प्रिहिट कर लें एक बड़ा मिक्सिंग बोलने और उसमें डालें दो अंडे और दो अंडे की योक्स अंडे रूम टेम्पेरेचर पर होने चाहिए इसमें तीन टबल स्पुन चीनी और एक पिंज नमक एड़ कर लें इसे हाय स्पीड पर बीट करें जब तक मिसरन गाड़ा होकर पेल यलो कलर ना हो जाए लवर के लिए आधा टी स्पुन वनिला एसेंस एड़ करके अच्छे से मिक्स कर लें इसमें मेल्ट किया हुआ चकलेट को डालें दो टेबल स्पुन मैदा डालकर लम्स ना रहने तक अच्छे से फूल कर लें बेटर में इससे अधिक मैदा ना डालें क्यूंकि इससे सेंटर का हिस्सा सक्त हो जाएगा अब प्रतेक रामेकिन पर बराबर मात्रा में केक बेटर डालें लगबख आधा कप इसके बाद तू थाटी डिग्री सेल्सियस पर प्री हीटेर ओवेन में लगबख दस से बारा मिनट के लिए बेग करें या जब तक केक के किनारे सक्त ना हो जाए लेकिन बीच का हिस्सा हीलता डूलता रहे ओवन में चकलेट लाबा केक पर बहुत बारिकी से नजर रखें ताकि केक ज़्यादा ना पक जाए जब केक इस तरह से बेख हो जाए तो ओवेन से निकालने और एक मिनाट के लिए ठंडा होने दें यह देखिए केक सेंटर में थोड़ा थोड़ा हील रहा है इसके उपर थोड़ा सा पाउडर सुगर स्पिंकल करके तुरंद गर्मा गरम सर्प करें चकुलाबा केक एकदम पर्फेक्ट बना है अगर आपको रेसी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नौ भूलें धन्यवाद मिलते हैं और एक नई रेसीपी के साथ